हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है भाई Magnet Brains के शानदार यूट्यूब चैनल पर, जहां पर हम सभी लोग मिलकर आपको प्रोवाइड कराते हैं 100% free of cost high quality education of K twelve और CBSE बोर्ड इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम वाले बच्चों के लिए हमारा Magnet Brains Hindi medium YouTube channel है, जिस पर क्लास सिक्स से क्लास ट्वेल्व यूपी, एमपी, बिहार, राजस्थान और दिल्ली बोर्ड के बच्चों को केटर किया जाता है। Free of cost high quality education provide कराई जाती है और नोट्स हमारे पास बेस्ट बेस्ट अवेलेबल है हमारी वेबसाइट और एप्लीकेशन पर for class six to twelve English medium and Hindi medium all subjects. ये भाई मेरा नाम है जीशान, आप सभी का मैथ्स मेंटोर। आज आपको लेकर चलेंगे भैया sequence and series chapter number जो एट है हमारा क्लास 11th की मैथ्स का, उसके हम एग्जाम्पल सॉल्व करेंगे। दोस्त तीन examples हैं, इन examples को सॉल्व करके हम अपनी एक्सरसाइज 8.1 के लिए तैयार हो जाएंगे। आओ करते हैं, छोटा चैप्टर है, कोई बड़ा नहीं है, मतलब कभी किसी जमाने में ये बड़ा हुआ करता था, अब तो दो या तीन एक्सरसाइजेज ही हैं। मिसलेनियस एक्सरसाइज को मिला लोगे तो तीन एक्सरसाइज है, छोटी छोटी सी एक्सरसाइज है। आओ जल्दी से करते हैं बेटा। एग्जाम्पल नंबर वन शुरू, पढ़ो बेटा जल्दी से, देखेंगे सर क्या कह रहा है। Write the first three terms in each of the following sequences defined by the following. अरे भैया हमको इन पर्टिकुलर रिलेशन से या इन पर्टिकुलर एक्सप्रेशन से हमको सीक्वेंस क्रिएट करना है और उस सीक्वेंस के शुरू के तीन, सिर्फ तीन टर्म्स पता करके लिखना है दोस्त। आओ करते हैं सर जी। तो कुछ नहीं करना है बेटा, छोटा सा है, A N is equal to two N plus five. सबसे पहले समझना बेटा, ये जो एन दिख रहा है ना, हाँ सर, ये पोजीशन बताता है। पोजीशन, पोजीशन मतलब अगर मैं आपसे कहूं बेटा कि हमें तीन टर्म्स लिखना है, काहे के तीन टर्म्स लिखना है सर? सीक्वेंस के। तो एक हमने ये टर्म बना लिया कॉमा, दूसरा टर्म ये बना लिया कॉमा, तीसरा टर्म ये बना लिया। अब यहां हमको सिर्फ एक चीज नोटिस करनी है, क्या भाई साहब इसकी पोजीशन क्या है? ये फर्स्ट नंबर है, फर्स्ट, तो इसके लिए n क्या होगा? वन। तो बेटा n अपन क्या रखेंगे सर जी? वन। और जैसे ही हमने n one रखा दोस्त क्या हो जाएगा? ये a one हो जाएगा, a one. तो n क्या होता है? n होता है बेटा पोजीशन, किसी नंबर की, किसी टर्म की प्लेसिंग, रैंक बोल सकते हो, ठीक है सर। तो यहां भी n रखोगे बेटा टू इंटू वन, n की जगह वन प्लस फाइव, तो बेटा क्या आया सर जी? यहां सेवन आ गया। लो भैया पहला हमारा टर्म आ गया सेवन। दूसरा भाई ये दूसरा है, दूसरे का मतलब है सेकंड, सेकंड का मतलब है n is equal to two. तो सर जी अब हम क्या रखेंगे? सर जी अब हम रखेंगे n is equal to two, कहां पर? इस पर्टिकुलर एक्सप्रेशन में, इस पूरे में। ए टू बेटा क्या लिखा जाएगा? A two is equal to A two, देखो टू तो यहां भी टू, तो सर टू इंटू एन की जगह two plus five that is four plus five is बेटा नाइन। सर जी सेकंड वाला टर्म आ गया हमारे पास नाइन। अरे वाह मजा आ गया सर जी। तीसरा टर्म और, क्योंकि हमें फर्स्ट थ्री टर्म्स निकाल के लिखने हैं, लिख देंगे sir n is equal to three. भैया तीसरा टर्म मतलब इसकी पोजीशन थर्ड है, n थ्री हो गया, तो सर जी n की जगह हमने लिख देना है थ्री, डन सर। और जैसे ही थ्री लिखेंगे बेटा a n, a three, a n is actually a three equal to ये भी थ्री, अगर यहां थ्री तो यहां भी थ्री, तो बेटा two into three plus five, sir ji क्या होगा six plus five is eleven, sir ji ये इलेवन आया और सर हमने यहां इलेवन लिख दिया। लो भैया फर्स्ट वाला आंसर हमने निकाल दिया। Two comma nine comma eleven are the first three terms of the sequence made by the given condition. हमें जो पहली कंडीशन दी थी उससे बनने वाले सीक्वेंस में शुरू के तीन टर्म्स ये हैं। दोस्त आगे की बात कर लेते हैं, चलो यार सेकंड पार्ट करते हैं इसका, ठीक है, डन सर। भैया यहां भी तीन टर्म्स की बात हो रही है बच्चों, वैसे तुमको ये खुद से अटेम्प्ट करना चाहिए, पॉज करो, अगर आता है खुद से तो करो। ये समझ में आ गया ना, अगर ये समझ में आ गया तो ये भी आ जाएगा। सर जी कुछ नहीं है, इसमें भी तीन डैश बनाएंगे क्योंकि तीन टर्म्स करना है, ये ये दूसरा हो गया और ये तीसरा हो गया। तो सर जी सबसे पहली चीज, अगर ये पहला है तो इसके लिए n क्या होगा सर, n इसके लिए वन होगा। अगर ये दूसरा टर्म है दूसरा, तो n इसके लिए दूसरा यानी टू होगा। अगर ये तीसरा टर्म है तो इसके लिए n क्या होगा, तीसरा यानी थ्री होगा। कुछ नहीं है दोस्त, एक्सप्रेशन में रखते जाओ, सॉल्व करते जाओ, आंसर लाते जाओ। तो सर जी हमारा एक्सप्रेशन है a n is equal to n minus three by four. Done है? हाँ सर डन है। तो हम क्या करेंगे सर, सबसे पहले हमें फर्स्ट वाला टर्म निकालना, n is equal to one. तो बच्चा जैसे हमने n is equal to one रखा, a one one minus three, जहां जहां n वहां वहां one, a one is equal to n मतलब one minus three by four. बेटा ये आएगा हमारा minus two by four, minus two by four. Simple करेंगे तो माइनस वन बाई टू आएगा, टू से डिवाइड कर देना। तो ये आया बेटा पहला हमारा क्या, minus one by two. Second, अगर सेकंड निकालना है तो बच्चे हमें पता होना चाहिए कि हमें n सेकंड के लिए n यानी उसकी रैंक टू होगी। अब मैं कहूं मेरी क्लास में सेकंड रैंक आई तो मेरे लिए n क्या होगा, टू। तो सर जी अब हम ऐसे ही n is equal to two रख देंगे, कोई बड़ी चीज नहीं है बेटा। n is equal to two रखा, यहां टू रखो दोस्त, ये है condition a two two minus three. Sir ji a two is equal to n minus three मतलब two minus three by four, बेटा ये माइनस का वन बाय फोर। ये आ गया सर हमारा दूसरा टर्म माइनस का one by four. Next please sir third term. अरे भैया थर्ड टर्म का मतलब है n is equal to three, तो sir n is equal to three रखते हैं और आखिरी टर्म तीसरा टर्म निकाल लेते हैं, three minus three, a three is equal to three minus three, a three is equal to n minus three मतलब three minus three upon four, तो sir zero upon four is zero, इसका मतलब ये आया जीरो। तो हमारा आंसर बेटा ये हो गया, सेकेंड वन इज डन. ठीक है, तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन के दोनों पार्ट्स हमने कंप्लीट कर लिए हैं। आओ बच्चों चलते हैं हम हमारे एग्जाम्पल नंबर टू की तरफ। जल्दी से सर एग्जाम्पल टू की तरफ चला जाए।
वाओ, सेकंड एग्जाम्पल कहता है कि बेटा what is the twentieth term. अरे भैया बीसवां टर्म बताइए, बीसवां। जैसे ही ट्वेंटियथ पढ़ा समझ जाना ये तो पोजीशन दी गई है, बीसवां टर्म ट्वेंटियथ, इसका मतलब एन दे दिया आपको ट्वेंटी, क्या दे दिया सर आपको एन दे दिया बीस। और जैसे ही आपको ये समझ में आ गया कुछ नहीं करना है, एक्सप्रेशन में एन ट्वेंटी रख दो। अपन क्या कहेंगे, for twentieth term, for twentieth term, ठीक है सर जी, फॉर ट्वेंटियथ टर्म हम क्या लिखेंगे सर, हम लिखेंगे ए ट्वेंटी एन की जगह बेटा twenty, A twenty for twentieth term N is equal to हम क्या पुट करेंगे सर जी ट्वेंटी। बस ये है छोटी सी चीज है ना sir ji. A twenty is equal to यहां ट्वेंटी यहां twenty, sir ji N minus one मतलब twenty minus one bracket close, two minus N मतलब two minus twenty bracket close, ठीक है, थ्री प्लस एन मतलब three plus twenty bracket close, N की जगह ट्वेंटी सब्सटीट्यूट करो, सॉल्व करो बेटा, ये आएगा नाइनटीन डन सर इंटू, ये आएगा माइनस का एटीन डन सर इंटू, ये आएगा ट्वेंटी थ्री। अरे वाह, खतरनाक मल्टीप्लिकेशन है, कोई खतरनाक नहीं है बच्चों, मल्टीप्लाई तो ही करना है बस, है ना। चलो सर मल्टीप्लिकेशन करते हैं सर जी, माइनस माइनस आएगा क्योंकि positive negative positive will give you negative answer. तो सर जी अपन क्या करेंगे, 19 इंटू एटीन करेंगे, ठीक है, डन सर। 18 नाइन जा 162, 16 कैरी, 18 वन जा 18, 18 और 16 तो 18 और 10, 28, 28 और 6 34, बेटा 34 आया, 34 आया। डन है क्या? हाँ सर। 18 नाइन जा 162, 16 कैरी, 18 वन जा 18, 18 और 16 34 सही है सर। मल्टीप्लाई बाय 23, ठीक है, मल्टीप्लाई बाय 23। अब सर हमें 23 से इसका मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। 23 टू जा बेटा 46 की 6 4 कैरी, 23 थ्री जा भैया कितना आएगा सर जी 92, तो 20 ये 92 लिख दिया, 23 टू जा 46 था, 4 ऐड करेंगे 96 आएगा, 6 9 कैरी, 23 थ्री जा बेटा क्या होगा 69 और 9 कैरी थी तो बेटा 78, कितना आया 78 माइनस 7866, ठीक है। मल्टीप्लाई एक बार और चेक कर लेना, छोटी छोटी क्वेश्चंस में छोटी छोटी गलतियां होती रहती हैं, तो एक बार ही मल्टीप्लिकेशन चेक कर लेना। ओके, मैं भी मैं ही क्रॉस चेक कर लेता हूं यार। थ्री टू जा सिक्स, थ्री फोर जा ट्वेल्व की टू, वन कैरी, थ्री थ्री जा नाइन और वन टेन, डन सर। टू टू जा फोर, ठीक है सर, टू फोर जा एट, ठीक है सर, टू थ्री जा सिक्स, ठीक है सर, six eight eight seven, seven eight eight six आ रहा है, ओ सेवन एट सिक्स सिक्स आ रहा है यार, क्या कर रहे हो यार जीशान, सेवन एट सिक्स सिक्स बिल्कुल सही है सर, सेवन एट सिक्स सिक्स हमारा करेक्ट आंसर आ रहा है। आओ बच्चों चलते हैं एग्जाम्पल नंबर थ्री पे और खत्म करते हैं आज का बढ़िया वाला सेशन। ये रहा example number three. Let the sequence and Let the sequence be defined as, ठीक है sir, let the sequence a n be defined as follows, ठीक है सर। अब समझना बेटा, हमें सबसे पहले ए वन दिया है इज इक्वल टू वन, ठीक है सर, और उसके बाद इन्होंने कहा है ए एन माइनस वन, एक कंडीशन दी है बेटा, प्लस टू, ध्यान से सुनना, a n minus one, a n is equal to, अरे भैया इरेज हो जाओ, a n is equal to a n minus one, a n minus one plus two. एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज जो बच्चे यहां इग्नोर कर देते हैं वो ये है, अगर इसको नहीं पढ़ा तो पढ़े रह जाओगे, इसको पर डाला तो लाइफ झींगा लाला, है ना। डन सर। इसका क्या मतलब है सर जी? पहली चीज तो यह है कि एन एक नेचुरल नंबर होगा, ये बात तो तुम भैया तय रखो। अरे अरे भैया, अरे भैया मच्छर साहब क्या कर रहे हो यार, लाइव क्लास में एक मर्डर करवा दिया तुमने मेरे हाथों से, कोई बात नहीं, ठीक है। तो भैया यहां ए एन माइनस वन ये कंडीशन दी है और ये n is greater than और इक्वल टू टू, इसका मतलब क्या हुआ भाई साहब कि जो n है ना, ये पहली चीज तो नेचुरल नंबर होगा, n is natural number, ये कान खोलकर सुन लो, ठीक है सर। पहली बात तो n क्या होगा, नेचुरल नंबर, और फिर इन्होंने कहा है कि n to से बड़ा है और टू के इक्वल भी हो सकता है। तो अगर हम सोचें कि n क्या हो सकता है अकॉर्डिंग टू दिस, तो अपन कह सकते हैं सर n पहली बात तो टू के इक्वल भी हो सकता है और टू से बड़ा, टू से बड़ा मतलब थ्री फोर फाइव, अब कितना हो सकता है सर ये नहीं पता, तो मैंने डॉट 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 या डैश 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 लगा दिए, ठीक है सर जी। हाँ तो भैया यहां डॉट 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 लगा दिया, कोई समस्या नहीं है सर, ठीक है, डन सर। आगे बढ़ते हैं। अब इन्होंने कहा राइट दी फर्स्ट फाइव टर्म्स, पहले फाइव टर्म्स निकालो। अब मेरी बात सुनना ध्यान से, ठीक है सर। सबसे पहला ए एन, तुम समझना बात को, ए एन, अगर मैं इस एन की जगह वन रख दूं तो ए वन ये फर्स्ट टर्म होगा, इसकी जगह टू रख दूं तो ए टू ये सेकंड टर्म होगा, इसकी जगह थ्री रख दूं तो ए थ्री ये थर्ड टर्म होगा, इसकी जगह फोर रख दूं तो ए फोर, इसकी जगह फाइव रख दूं तो ए फाइव। बेटा हमें ये निकालने first five term, next five terms नहीं बेटा, फर्स्ट फाइव टर्म्स। नेक्स्ट लिखा है क्या? नहीं सर, फर्स्ट फाइव टर्म्स, तो यही है फर्स्ट फाइव टर्म्स, ठीक है, डन। यार ए वन तो हमें वन दिया गया है, हाँ सर, तो ए वन की जगह हम वन लिख लेंगे सर, यहां तो हमें ऑलरेडी गिवन है, चीज दी गई है, ठीक है। ए टू निकालते हैं सर, है ना, ए टू निकालते हैं और हमारा एन टू हो सकता है, हाँ टू हो सकता है सर, देखो ना ऑब्वियसली, तो हम क्या करेंगे इसमें रखेंगे दोस्त, ये जो है ना ये कंडीशन है जो भी है इसमें खेल होगा, तो हम n is equal to two रख देंगे। क्या रखेंगे sir, n is equal to two. जैसे ही हमने एन टू रखा तो यहां आ जाएगा a two is equal to, बेटा ध्यान से सुनो जी sir, a n minus one मतलब बेटा two minus one plus two, तो ए टू माइनस वन क्या है बेटा, ए टू माइनस वन है ए वन प्लस टू, और ए वन हमारे पास वन है, इसकी वैल्यू वन है, हाँ सर, तो ये आ जाएगा बेटा वन, ठीक है, प्लस टू, तो answer for this part is three, यानी कि सेकंड टर्म ए टू आया बेटा थ्री, यहां हमने थ्री लिख दिया। डन सर, बिल्कुल डन, इसको इरेज कर दिया, ठीक है, डन सर। इसके बाद अब हमने n is equal to क्या लिखना है सर, थ्री, क्योंकि ए थ्री चाहिए, तो n is equal to three लिखा, तो यहां थ्री आएगा, a three is equal to बेटा ए, यहां पर भी थ्री आएगा, थ्री माइनस वन, जहां जहां एन वहां वहां थ्री और प्लस का टू, तो ये ए टू आ जाएगा। क्या आ जाएगा दोस्त, ए टू प्लस टू। अब ए टू सर, ए टू की वैल्यू अब भी निकाली अपन ने, थ्री है, तो यहां रख दो ना यार बच्चा, थ्री प्लस टू सर जी क्या आएगा, फाइव आएगा बेटा, यहां फाइव लिख दो। डन सर, इसको इरेज करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्या है सर जी, नेक्स्ट बेटा अब अपन को ए फोर निकालना है, मतलब एन हमें फोर रखना है, तो A four, A four is equal to A four minus one बेटा एन की जगह four, four minus one plus two, sir A three आया, ये क्या आया फोर माइनस वन थ्री, तो ए थ्री प्लस टू। अब ए थ्री हम ऑलरेडी निकाल ले बैठे हैं यार, ये बच्चा फोर फाइव आ जाएगा, फाइव प्लस टू ये फाइव और टू, तो ये बेटा कितना आया सेवन, बच्चा यहां लिख दो सेवन और ये नाइन आएगा। कैसे नाइन आएगा सर, दिखाओ तो करके, अभी करके दिखाता हूं। ए फाइव निकालना है, ए फाइव हमने लिखा, एन की जगह फाइव, तो यहां ए फाइव आएगा इज इक्वल टू बेटा A five minus one, A five minus one plus two, A five minus one क्या होगा, ए फोर प्लस टू। अब ए फोर सर सेवन है, हम तो ऑलरेडी निकाल चुके, सेवन प्लस टू बेटा नाइन। लो भैया यहां हमारे पास सारे के सारे पांचों टर्म्स आ गए हैं जो हमें निकालने थे। आगे क्वेश्चन और भी है, and write the corresponding series. अब सीरीज का मतलब अगर आपको नहीं पता तो बेटा फिर तो दिक्कत है, सीरीज का मतलब अगर आपको नहीं पता तो फिर दिक्कत है। अब मैं कहूं पहले सीक्वेंस बनाओ, मैं कहूं बच्चा पहले सीक्वेंस बना यार, पहले सीक्वेंस बना। तो सीक्वेंस क्या होता है, ध्यान से सुनना जी सर। अगर मैं इन सारे नंबरों का सीक्वेंस बनाना चाहूं तो सीक्वेंस क्या बनेगा बेटा, सीक्वेंस बनेगा सर सबसे पहले A one comma A two comma A three comma A four comma A five comma A six comma, ये चलता जाएगा बेटा डॉट डॉट डॉट। क्लियर है? हाँ सर, ये सीक्वेंस है, ठीक है सर। तो सीक्वेंस में ए वन क्या था सर, ए वन हमारा वन था, कॉमा ए टू क्या था, ए टू हमारा थ्री था, कॉमा फिर ए, फिर ये फाइव आएगा, A three, A four, A four हमारा सेवन है, कॉमा फिर ए फाइव, ए फाइव हमारा नाइन है, कॉमा डॉट डॉट डॉट। ये सीक्वेंस था, हमें निकालना है सीरीज। अब बच्चों ने अगर सीरीज वाला वीडियो देखा है तो उनको याद होगा बेटा सीरीज का मतलब होता है आपके पास जो सीक्वेंस है ना उसको ऐड करके लिख दो। The sum of all the terms of a sequence is called as series. अगर आप इस सीक्वेंस में कॉमा की जगह प्लस लगा लगा के लिख दोगे तो जो आप लिखोगे, जो आपको लिखकर मिलेगा उसको हम सीरीज बोलते हैं। तो सर जी हम सीरीज कैसे पाएंगे सीक्वेंस की मदद से? सर जी इस सीक्वेंस की मदद से हम सीरीज बड़े आराम से पा लेंगे। भाई वन है, ठीक है सर, थ्री है, ठीक है सर, कॉमा नहीं लगाना है, फाइव सेवन नाइन, ठीक है सर। इसके बाद क्या करना है, कुछ नहीं सर, कॉमा नहीं, हमें प्लस लगा के लिखना है। अगर हमने सीक्वेंस में प्लस लगा के लिख दिया, प्लस डॉट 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 है ना, पांच सीक्वेंस पांच निकाले तो प्लस डॉट डॉट डॉट, तो बेटा ये हमारी सीरीज हो जाएगी। ऐसे लिखोगे सीक्वेंस है, ऐसे लिखोगे सीरीज है। और यहां पर हमारे तीनों एग्जाम्पल फिनिश हो गए बच्चों। तो I am ending this video. इसके बाद बेटा अपन अटैक करेंगे एक्सरसाइज 8.1 पे। 8.1 में 14 क्वेश्चंस है, डिटेल में समझेंगे। कैसा लगा सेशन लाइक जरूर करना और कमेंट में बताना, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना इस वीडियो के लिंक को, सो that वो भी अच्छे से इस चैप्टर को मुझसे पढ़ पाए, जीशान सर से पढ़ पाए, only on Magnet Brains. Magnet Brains एक ऐसा लौता यूट्यूब चैनल है जहां पर क्लास किंडरगार्टन से लेकर ट्वेल्थ तक के इंग्लिश मीडियम के cbse वाले बोर्ड वाले बच्चे बढ़िया तरीके से अपने हर एक सब्जेक्ट की फ्री ऑफ कॉस्ट तैयारी कर सकते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ाई कर सकते हैं। हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स जो दिल्ली बोर्ड, बिहार, यूपी, एमपी, राजस्थान, ये पांच स्टेट बोर्ड्स के जितने भी बच्चे हैं ना, जो क्लास सिक्स से क्लास ट्वेल्व हिंदी मीडियम में है, वो Magnet Brains Hindi medium YouTube channel पर जाकर अपनी पढ़ाई फ्री ऑफ कॉस्ट कर सकते हैं। नोट्स के लिए आपको हमारी वेबसाइट और एप्लीकेशन चेकआउट करनी होगी। वेबसाइट है W W W dot magnet brains dot com. Application Google Play Store से इंस्टॉल की जा सकती है। Class six to twelve English medium and Hindi medium all subjects के एक्सपर्ट्स द्वारा बनाए गए नोट्स पीडीएफ फॉर्मेट में हमारे पास अवेलेबल है, जो आप डाउनलोड कर सकते हैं। जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में। Till then happy learning, take care, bye.